कैसे हैं आप आसा खरता हूं कि आप सभी स्वास्थ होंगे मस्थ होंगे और अपने अपने कामों में ब्यास्थ होंगे तो दोस्तों चलते हैं आज की नई जानकारी के तरफ अमावश्या और पूर्णिमा दो बहनों की कहानी एक राज्य में एक राजा और एक रानी रहते थे जिनकी चार संताने थी दो लड़के और दो लड़की एक लड़की का नाम पूर्णिमा तथा दूसी लड़की का नाम अमावश्या था पूनिमा घर के कामों में निपुण थी और घर का पूरा काम करती थी और भगवान की पूजा आचना भी किया करती थी इसके अत्रेक्त वह गौमाता की भी सेवा करती थी और उसकी दूसरी बहन अमाभस्या ना ही घर का कोई काम करती थी और ना ही भगवान की पूजा करती थी और ना ही गवमाता की सेवा करती थी पूर्णिमा शर्वगुण संपन्द थी फिर भी राजा और रानी अपने दोनों बेटों तथा पुत्री अमावस्या को ही प्यार किया करते थे और वहाँ पूर्णिमा से प्यार नहीं करते थे उसके साथ भेदभाव करते थे राजा के चारों पुत्र और पुत्री धीरे धीरे बड़े हो रहे थे जब वे बड़े हो गए राजा ने अपने दोनों पुत्रों का विवाह योग्य कन्याओं से करा दिया था इसके बाद राणी ने राजा से कहा अब दोनों पुत्री विवाह की योग्य हो गई है इन दोनों का भी विवाह करा दो लेकिन पुत्री अमावश्य का विवाह किसी बड़े खांदान में कराना और पूर्णिमा का विवाह किसी गरीब परिवार में कराना क्योंकि पूरिमा को केबल भगवान की पूजा पाठ करना ही पसंद है और गाय की सिवा करना पसंद है अब रानी ने राजा को दोनों पुत्रियों का रिस्ता तै करने के लिए भेज दिया राजा ने अपने पडोसी राजे में जाकर वहां के राजा के पुत्र से अमावश्या का विवाह तै कर दिया और वही पास के गाउं में जाकर एक गरीब परिवार के लड़के से पुत्री पूज़ी मिकारिस्ता तै कर दिया यह सारी बात जाकर राजा ने अपनी रानी से बताया तो रानी यह सोचने लगी अब देखते हैं कि भगवान इसकी मदद कैसे करते हैं यह बहुत ही पूजा पाठ करती है और भगवान के काम में मगन रहती है पूर्णिमा का भाई और उसकी भावी पूर्णिमा से बहुत प्यार करते हैं क्योंकि पूर्णिमा उनके घर के कामों में उनका साथ देती है और कामों में उनका हाथ बताती है और यही उसकी दूसरी बेहन अमावस्या उन पर अपना रोब जमाती है और घर का कोई कार नहीं करती कुछ समय बीद जाने के बाद दोनों पुत्रियों का विवाह हो जाता है राजा और रानी के विवाह के बाद अपनी दोनों पुत्रियों का विदाई देते हैं विदाई देते समय राजा और रानी पुत्री अमावस्या को बहुत सारा धान और पूर्णिमा को कुछ भी नहीं देते, खाली हाथ अपने घर से विदा करते हैं, इसके बाद दोनों बहने अपने अपने ससुराल को चेंदे, एक दिन अमावस्या अपने घर पर सिवजी की पूर्णिमा को नहीं आया है, मैं नहीं जा सकती, सभी गाउं की ओरतों ने पूर्णिमा से कहा, बुलाया नहीं तो क्या, भगवान की कथा है, तो आपको जाना चाहिए, तुम हमारे साथ चलो, गाउं की सभी ओरतों की बात मान कर, पूर्णिमा भी उनके साथ, भगवान से की कथा में, अमावस्या के घर चली जाती है, अमावस्या की नजर, पूर्णिमा पर पढ़ती है, तो वहां कहती है, तुम यहां कैसे चली आई, मैंने तो तुम्हें बो पूर्णिमा की आँखों में आशु आ गए और रोते रोते मन ही मन पूर्णिमा भगवान सिर्फ से बिंती करती हैं। सेव कथा पूरी हो जाती है और अमावश्या भगवान का प्रसाद बाटने लगती है वह सबी लोगों को प्रसाद देती है लेकिन पूर्णिमा को वहाँ प्रसाद नहीं देती। अपने भाई और भोजाई के हाँ जाई ऐसा सूचते हुए वह अपने घर वापिस लोटाई और घर वापिस लोटकर आने के बाद वह अपने पती और बच्चों से कहती है कि वह अपने माय के जा रही है। पती ने कहा ठीक है और कुछ समय बाद पूर्णिमा अपने माय के लिए रवाना हो गई। चलते चलते रास्ते में एक चबूतरा आया जिस पर तुलसी का पौधा लगा था। उस चबूतरे पर एक बूढी अम्मा बैठी थी। वह कोई और नहीं साक्षा तुलसी मा थी। उस बूढी माता ने पूर्णिमा से कहा बिटिया तुम कौन हो और कहा जा रही हो। पूर्णिमा अपना परिचा देती है। परिचा देने के बाद बूढी आरत ने पूर्णिमा से कहा कि यहां तुलसी का पौधा सूख रहा है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल दो और इस से मुझे थोड़ी ठंडक मिलेगी पूर्णिमा ने का मैं तुलसी में पानी डाल देती हूं और यहां की साफ सफाई कर देती हूं पूर्णिमा ने साफ सफाई के बाद बुड़ी अम्मा को भी पहर दपाए और बुड़ी अम्मा से कहा कि मा जी और बताईए मैं आपकी क्या सेवा करूँ और कोई काम है तो बता दीजिए मैं कर दूँगी अम्मा ने कहा कुछ नहीं अब तुम जाओ और वापस आते समय मुझसे मिलते हुए जाना पूर्णिमा ने बुढ़ी अम्मा से कहा ठीक है अम्मा जी मैं जाती हूँ वापस आते वक्त आपसे मिलती हो जाओंगी कुछ समय आगे चलने के बाद एक सिव मंदिर आया वहाँ पर उसे एक बूढ़े बाबा मिले जो मंदिर के बाहर बैठे हुए थे वह कोई और नहीं साक्षाद भोले ना थे उन्होंने पूर्णिमा से कहा कहा जा रही हो बेटी तुम कौन हो तब पूढ़ी सफाई कर दी वहाँ पर पूजा पाठ अर्शना भी की और साफ पूजा अर्शना करने के बाद उन्होंने बुढ़े बाबा को भी नहला दिया और उनसे कहा बाबा और काम हो तो बताओ तब बुढ़े बाबा ने कहा नहीं बेटी अब तुम जाओ और बापा साते वक्त मुझसे मिलते हुए जाना पूढ़ी माने कहा ठीक है बाबा वहाँ भी एक बूड़ी अम्मा चबूद्रे पर बैठी हुई थी उस बूड़ी औरत ने भी पूर्णिमा से कहा बेटी तुम कौन हो कहा जा रही हो तब पूर्णिमा ने उस बूड़ी औरत को भी अपना परिचह दिया बूड़ी औरत ने पूर्णिमा से कहा कि यहाँ पर सभी पूजा पाठ करने के लिए आते हैं लेकिन मंदर की साफ सफाई करने के लिए कोई नहीं आता इसलिए तुम इस मंदर की और चबूद्रे की साफ सफाई कर दो पूर्णिमा ने कहा ठीक है माता जी और पूर्णिमा मंदर की और चबूद्रे की साफ सफाई कर देती है और पूजा पाठ भी करती है और माता जी का स्रंगार कर देती है और उसी बूड़ी अम्मा को भी नहला देती है और बूड़ी अम्मा के पैर दबाती है और कहती है कि सभी काम हो गया है माजी और कोई काम हो तो बताईए बूड़ी अम्मा कहती है कि नहीं बेटी अब तुम जाओ लेकिन वापस आते वक्त मुझसे मिलते हुए जाना पूर्णिमा कहती है ठीक है और वहाँ वहाँ से आगे चली जाती है आगे चलते चलते एक नदी आती है वहाँ पर भी एक बूड़ी अम्मा बैठी रहती है और वहाँ कहती है कि बेटी तुम कौन हो अपना परिचह देती है बूड़ी औरत पूर्णिमा से कहती है कि नदी प मा कहती है ठीक है मा जी और वहाँ की साथ सफाई कर देती है और इस बुड़ी अमा के पैर भी दबा देती है और कहती है मा जी और कोई sanand काम हो तो बताईए बुड़ी अवरत ने कहती है कि अब कुछ काम नहीए बेटी तुम जाओ लेकिन बापस आते बक्त मुझसे मिलती हुए जाना और वहाँ नाव में बैठा कर नदी के दूसरे किनारे पहुँच जाती है और वहाँ अपने माईके के घर पहुच जाती है वहाँ पूर्णिमा के भाई और भावी उसे देखकर बहुत खोस हो जाते हैं और वह पूर्णिमा की बहुत खातेरदारी करते हैं और उससे बहुत सारी बाते करते हैं और कहते हैं बच्चों को भी साथ लेकर आती तो बहुत अच्छा वहाँ आपस अपने ससुराल जाने को कहा तो उसकी भावी ने उसके लिए एक साड़ी दी खेलों में बच्चों के लिए कपड़े और खाने पीने की कुछ चीने रख दी और कहा कि तुम बहुत दिनों बात आती हो और पूर्णमा की भावी ने यह ठेला पूर्णमा के हाथ में दे दिया और कहा जाओ और जल्दी वापसाना इसके बाद पूर्णमा वहां से अपने सस्राल के लिए रवाना पूर्णमा नदी के कनारे पहुंची और वहाँ नाव में बैठकर दूसरे कनारे पर उतर गई वहाँ पर उतरने के बाद वहाँ पर उसे वही बूढ़ी अम्मा मिली जो साक्षात गंगामया थी उस बूर्णिमा ने पूर्णिमा को थैला दिया और कहा कि इसे तुम अपने घार जाकर ही खोलना अब पूर्णिमा के पाथ दो थैले हो गए उन्हें लेकर पूर्णिमा वहां से रवाना हुई आगे कुछ दूर चलने पर कालिमा का मंदिर आया वहाँ पर काली मा बूढी मा के रूप में विराज मान थी उसने कहा आगई बेटी पूर्णी मा पूर्णी मा ने कहा हा मा जी आगई तो काली मा ने उसे एक थैला दिया और कहा तुम यह थैला अपने घर जाकर खोलना अब पूर्णिमा के पास तीन थैले हो गए थे तीनों थैले लेकर पूर्णिमा आगे बढ़ी कुछ दूर जाने पर सिव जी का मंदिर आया जहां बुड़े बाबा के रूप में सिव जी स्वेम राजमान थे बुढे बाबा ने कहा पूर्णिमा तुम वापस आ गई पूर्णिमा ने कहा हाँ बाबा मैं वापस आ गई बुढे बाबा ने भी पूर्णिमा को एक थैला दे दिया पूर्णिमा ने कहा ठीक है बाबा अब पूर्णिमा के पास चार थैले हो गए अब पूर्णिमा के पास चार थैले हो गए और थैलो में ज़्यादा बज़न था तो पूर्णिमा ने सोच अब साड़ी निकाल कर थैलो को साड़ी में रखकर एक पोठली बना कर अपने सर पर रख लिया और वहां से रवाना हो गई कुछ दूर जाने के बाद उससे तुलसी मा बूढी औरत की रूप में मिलती है और कहती है पूर्णिमा तुम आ गई पूर्णिमा कहती है हाँ माजी मैं आ गई वह बूढी औरत भी उसे एक ठैला देती है और कहती है कि यह ठैला तू अपने घर जाकर ही खुलना पूर्णिमा कहती है ठीक है माजी अब पूर्णिमा के पास पाँच थैले हो गए पूर्णिमा वहां से रवाना होई तो वापस अपने घर पहुँच गई पूर्णिमा के बच्चे सबसे पहले अपने माहिकी के थैले को खोल कर देखने लगी उसमें बच्चों के लिए अच्छे कपड़े, खाने की पीने की चीजें पूर्णिमा ने कपड़े अपने बच्चों को दे दिये और खाने पीने की चीजें भी बच्चों को दे दी बच्चे यह सब पाकर बहुत खुश थे अब पूर्णिमा ने दूसरा थैला खोला जो उसे गंगा मैया ने दिया था उसमें धेर सारे हीरे जवारात सोना चांदी आधी था उसके बाद अब पूर्णिमा ने तीसरा थैला खोला जो उसे काली मान दिया था उसमें बहुत सारा सोने का संगार सामान भरा हुआ था उसके बाद पूर्णिमाने चौथा थैला खोला जो उसे भगवान सिर ने दिया था उसमें बहुत सारा धन संपत्ती भरा हुआ था और बहुत सारी खुसियां भरी हुई थी इसके बाद अब पूर्णिमाने पांचमा थेला खुला जो उसे तुलसी मान दिया था उसमें चावल दाल और साथ प्रकार की खानी के चीज़ें भरी हुई थी अब पूर्णिमा के घर में किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी उसका घर धन धानने से भरा हुआ था और परिपूर्ण था अब पूर्णिमा और उसका चीज की श्वजी की कथा में एक कारी करम रखा जाए। पूर्मा ने गाऊं के जो जोको ने मंतरण दिया और घर जर जोको बोलाया। पूर्णिमा अपनी बैळन्यामावस्या के घर भी गई और हमावस्या को भी सिख की कथा leveraging के लिए उसने अपने घर पर उसको बुलाया जब अमावश्या पूर्णिमा के घर सिवजी की कथा में आई तो उसने देखा पूर्णिमा के घर में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है इतना सारा धन दौलत देखकर अमावश्या आस्चर चकत हो गई उसने पूर्णिमा से कहा कि तुम्हारे घर में इतनी धन और दौलत कहां से आई पूर्णिमा ने कहा देखो बेहन तुमने सिवजी की कथा मैं मुझे नहीं बुलाया था फिर भी मैं चली आई और तुमने मुझे प्रसाथ तक नहीं दिया और मेरी गरीबी का मजाग भी उड़ाया उसके बाद मैं अपने घर आई और घर आते हुए मनी मन में सूच रही थी कि अपने माय के जाऊंगी और मैं अपने माय के चली गई और जो कुछ घटना इस बीच हुई वह सबी घटना अपनी बहन अमावस्य को बताती है तो अमावस्य कहती है कि तुम भी मुझे प्रसाद मत दो और मुझे डाट लो लेकिन पूर्णिमा ने कहा कि यह तो भगवान का प्रसाद है मैं तो सब को दूँगी और तुमें भी दूँगी फिर भी अमावस्य ने प्रसाद नहीं लिया और वह सीधे अपने घर चली गई घर आकर अपने बच्चों से कहकर वह अपने माई के जाने के लिए तैयार हो गई और माई के के लिए निकल गई उसे भी रास्ते में चलते चलते तुलसी मा मिली जो चबूत्रे पर बूढी मा की रूप में बैठी हुई थी बूढी मा ने अमावस्य से कहा कि बेटी कौन हो तुम कहा जा रही हो अमावस्य ने अपना परिशा दिया बूढी मा ने कहा बेटी यह तुलसी का पौधा सूख रहा है इसमें थोड़ा पानी डाल दो और इस चबू तरे की साफ सफाई कर दो पर अमावस्चा ने कहा बुढ़िया तुझे दिखाई नहीं दे रहा कि मैंने इतनी महंगी साड़ी पहन रखी है यह गंदी हो जाएगी ऐसा कहकर वह वहां से आगे जली गई और आगे जाने पर उसे भगवान सिव मिले जिसे भी उसने ऐसे ही कहा इसके बाद आगे जाने पर उसे कालिमा मिली जिससे भी उसने यही सारी बातें कहीं गंगा मैया मिली जिसे भी उसने यही सब कहा आगे चली गई इसके बाद अमावस्या जब नौ में बैटने लगी फूलों की जगध काटे भरे थे जो उसके पैर में चुब रहे थे किनारे पर उतर कर वहां अपने माय के चली गई जब वहां उसे उसकी भावियों ने तथा भाईयों ने देखा तो मनी मन कहने लगे काम की नाकाज की दुसमन अनाज की आ गई है तो ठीक है पूर्निमा तो हमारे कामों में हाथ बटाती थी यह कोई काम करेगी तो नहीं अब उन्होंने खाना बनाया और खापी कर सबी सो गए अमावस्या जब सुबा उठी और अपनी भावियों से कहा कि मैं अपने सस्रॉल जा रही हूँ उन्होंने कहा ठीक है जाओ अमावस्या बोली पूर्निमा को तो तुमने एक थैला दिया था और मुझे कुछ नहीं दोगे क्या भाई और भावी ने कहा कि तुम घर जाओ थैले तुम्हारे घर पहुँच जाएगा फिर अमावस्या ने वहाँ से निकल गई और नदी के किनारे पर पहुँची वहाँ गंगा मैया बैठी हुई थी बूर्यमा ने कहा आगई बेटी उसने कहा हाँ आगई अमावस्या ने कहा तुमने पूर्यमा को एक थैला दिया था मुझे नहीं दोगी क्या बूर्यमा ने कहा तुम घर जाओ थैला तुम्हारे घर पहुच जाएगा उसके बाद आगे जाने पर काली मैया मिली अमावस्या को यही बात कहा इसके बाद आगे सिवजी मिले उन्होंने भी यही बात कही और आगे जाकर तुल्ती मैया मिली वहाँ पर भी अमावस्या से उन्होंने यही बात कही कि तुम घर जाओ तुम्हारे घर थैला पहुच जाएगा अमावस्या अपने घर पहुच गई है आंगन मैं देखा तो वहाँ पर पांच थैले पड़े थे अमावस्या ने मन मन सोचा अब तो मेरे पास बहुत सारी धन और दौलत आ जाएगी जल्दी जल्दी उसमें सभी थैले खुलना शुरू किये किसी में मिट्टी थी किसी में पत्थर किसी में कंकर और किसी में कोईला उसे माईके से भी कुछ नहीं मिला था इन थैलों में कुछ भी नहीं था अमावस्या दोड़ती हुई पूर्णिमा के घर गई और कहती है तुम्हें तो कितना सारा सब कुछ मिला मुझे कुछ नहीं मिला आखिर क्यों तुपूर्णिमा कहती है कि जब मैं मैं अपने माई के जाती हूँ तो अपने भावियों के साथ काम मैं हाथ बटाती हूँ उनके साथ मिलकर काम करती हूँ लेकिन तुम ऐसा कुछ नहीं करती उनकी इज़द भी नहीं करती इसलिए बहुत तुम्हें भला क्या देंगे इसके बाद तुमने गंगा मैया को ठुकरा दिया खाली मा को भी ठुकरा दिया भगवान सिव को भी तुमने ठुकरा दिया इसलिए उन्होंनों भी तुम्हें कुछ नहीं दिया अमावस्य कहती है कि बेहन तुम मुझे माफ कर दो मैंने तुम पर हमेशा अत्याचार किया है मुझे कुछ नहीं मिला तो कोई बात नहीं मैं भी भगवान की भक्ती करूंगी और सब कुछ परात कर लूँगी मुझे अन्सब चीजों का रहस्ते बताओ तो पूर्णिमा ने कहा कि तुम तीन सूत्र का ग्यान ले लो और उसकी कथा करना पहले सूत्र में दया मांगना दूसरे सूत्र में कथा मांगना और तीसरे सूत्र में एक सो आठ भार ओम नमा सिवाय का जाब करना बहन भगवान ने यह सूत्र दिये इनको अपने हर्दय में बसा लेना मैं भी यह तीन सूत्र अपने जीवन में अपनाए थी और सच्चे मन से भगवान की भक्ती पूजा पाट की थी फिर भगवान ने मुझे यह सब कुछ दिया तुम्हारे पास जो कुछ था वह भी सब खत्म हो गया इसके बाद अमाबस से अपने घर गई और भगवान की पूजा करने लगी भगवान सिर्फ से उसने माफी मांगी और गवान तकी सेवा भी की और दूसरे की मदद भी करने लगी तो दोस्तो कैसी लगी कहानी आसा करता हूँ कि कहानी आपको पसंद आई होगी अगर कहानी आपको पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलता हूँ दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो पर तब तक सभी को रादे रादे बाइबाइ दोस्तों मिलता हूँ अगले वीडियो पर